त्रिकोणमिति के काफ़ी important question हैं जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, वो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। जैसे पहला question है, साइन का वैल्यू दे रखा है और हमें कॉस और टेन का वैल्यू फाइंड करना है, तो हमें इसका यूज करना पड़ेगा PBP HHB। P मतलब परपेंडिकुलर, B मतलब बेस और H मतलब होता है हाइपोटेनस। तो इसमें अगर आप साइन का ध्यान देंगे ना, यहाँ पर हमारे पास साइन है, साइन को हम ऐसे देखेंगे, साइन का मतलब होता है P by H और कॉस का मतलब होता है H by P। तो साइन का मतलब होता है P by H। तो हम क्या करने वाले हैं, साइन के सामने लिखने वाले हैं P by H, मतलब P सामने दे रखा है, H सामने दे रखा है, मतलब P का वैल्यू हो चुका है आपके 3 और H का वैल्यू हो चुका है आपके 4। लेकिन इसमें अभी भी आपके B गायब है, क्योंकि अगर आप 10 फाइंड करते हो तो हमें लिखना पड़ेगा B by H, और 10 फाइंड करना पड़ता है तो उसके लिए हमें लिखना पड़ता है P by B। तो दोनों में B common है और यहाँ पर तो question के अंदर हमारा B दिया हुआ ही नहीं है, तो B हमें पहले फाइंड करना पड़ेगा। किससे करेंगे हम? पाइथागोरस थ्योरम से करेंगे। ये नियम है उसका, h square is equal to p square plus b square। ये एक पाइथागोरस थ्योरम है जो आपने चैप्टर 6 में पढ़ा होगा। तो h आपका दे रखा है 4, p आपके दे रखा है 3 और b क्या करना है हमें फाइंड करना। तो ये तो हो गया 16, ये हो गया 9, प्लस का इधर भेज दो माइनस हो जाएगा, तो b square is equal to आएगा 16 माइनस 9, मतलब ये 9 इधर आकर माइनस हो जाएगा। अब ये बच गया भाई आपके 7। जैसे यहाँ से स्क्वायर हटाएंगे ना, इधर लग जाएगा आपके स्क्वायर रूट लग जाएगा और ये आ गया है आपके बेस। 7 का स्क्वायर रूट नहीं निकलता है तो यही रहेगा। अब हमें कॉस ए और टेन ए फाइंड करना है। अब b आ चुका है हमारे पास, b कितना आया है √7, तो b है आपका √7। h और p, तो h ये रहा 4 और p ये रहा 3। एग्जाम में आने लायक अच्छा और important question है। सेकंड question आपके दे रखा है, जैसे यहाँ पर साइन ए प्लस बी का वैल्यू 1/2 है और कॉस ए माइनस बी का वैल्यू 1/2 है। हमें बताना है कि ए का वैल्यू क्या होगा और बी का वैल्यू क्या होगा, हमें बताना है। तो देखो यहाँ पर साइन है ना, इधर भी साइन लेके आओ, तो कैसे आता है, ये तो हो गया साइन ए प्लस बी। अब हमें एक टेबल देखनी है, वो टेबल आती है आपके 8.2 में, एक्सरसाइज में आती है। तो वहाँ पर 1/2 जो है ना, टेबल के अंदर साइन 30 का वैल्यू, किसका वैल्यू है वो, साइन 30 का वैल्यू है। साइन 30 मतलब होता है 1/2। इस पर ध्यान रखना भाई, यहाँ पर आपके है माइनस और यहाँ पर आपके है प्लस, ये थोड़ा ध्यान रखना इसमें। तो यहाँ पर आपके माइनस है।
अब देखो ये वैल्यू और ये वैल्यू बिल्कुल सेम है, इसका मतलब है कि ये दोनों भी आपस में क्या रहने वाले, सेम। तो हम लिख सकते हैं a minus b is equal to होता है आपके 30। अब आते हैं इधर की ओर। अब जो हमने इधर किया है ना सेम आपको इधर करना है। हम क्या करेंगे यहाँ पर cos a plus b। अब यहाँ पर अगर आप थोड़ा सा ध्यान लगाएंगे ना तो ये cos में कब आता है, तो टेबल में ही आपको ध्यान देना है। टेबल के अंदर आपको मालूम चल जाएगा कि ये वैल्यू cos 60 का वैल्यू है और ये वैल्यू और ये वैल्यू आपके सेम है, इसका मतलब ये दोनों भी आपके सेम रहेंगे। तो a plus b is equal to होता है 60 डिग्री। ये आ चुका है। अब हमें क्या करना है, इन दोनों को लेकर इक्वेशन को सॉल्व करेंगे। ये हमारा इक्वेशन नंबर 1 है और ये हमारा इक्वेशन नंबर 2 है। दोनों इक्वेशन को लेंगे और सॉल्व करेंगे। तो a minus B का वैल्यू आपके दे रखा है 30 और a plus B का वैल्यू दे रखा है आपके 60। ये आपका फर्स्ट इक्वेशन है, ये आपका सेकंड इक्वेशन है। यहाँ पर अगर ध्यान लगाओ तो एक प्लस का है एक माइनस का है, तो ये आपस में हो जाएंगे कैंसिल, और ये 1a और 1a हो गया है आपके 2a, और इन दोनों को ऐड करने पर आता है आपके 90 आता है। अब ये मल्टीपल का जाएगा डिवाइड में और a का वैल्यू आएगा आपके 90 अपॉन में 2 इक्वल टू आता है 45। अब ये 45 एंगल है ना, यहाँ पर या यहाँ पर कहीं पर तक आप b का वैल्यू भी फाइंड कर सकते हैं। जैसे a का वैल्यू हमने यहाँ पर रख दिया, यहाँ पर लिख सकते हो आप put the value of a in equation second, कहीं पर तो मर्जी आए जो। जैसे मैंने यहाँ रखा तो a का वैल्यू हो गया है आपके 45, b का वैल्यू फाइंड करना है, प्लस का इधर भेज दो माइनस हो जाएगा, सो b का वैल्यू आ जाएगा आपके 60 माइनस 45, b is equal to हो गया आपके 15। तो हमारे जो एंगल है ना वो ये है 45 और 15। अगर आप यहाँ पर कंपेयर करते हैं यहाँ पर कि दोनों को माइनस करो तो 30 आता है, ये रहा आ रहा है, दोनों को ऐड करो तो 60 आ रहा है, ये यहाँ पर आ रहा है। तो ये दोनों एंगल इन दोनों इक्वेशन को बिल्कुल सही तरीके से ले रहा है, तो हमारा आंसर हो जाएगा 45 एंड 15 डिग्री। इस question को आप दो तरीके से कर सकते हो। एक तो तरीका होगा आपका, देखो दो तरीके बताऊँ आपको, जो अच्छा लगे वो कर लेना। सबसे बेस्ट तरीका है मतलब आपको जो इजी लगेगा वो है, नियम है कि अगर सेक A is equal to दे रखा है आपके कॉसेक बी। इसका मतलब क्या होता है, देखो इधर सेक है इधर कॉसेक है, देखो ये रहा इधर सेक इधर कॉसेक। जो एंगल आपके इधर है और जो एंगल इधर है इन दोनों में चेंज है, कुछ ना कुछ चेंज। जैसे यहां पर देखो इधर तो आपके दे रखा है 4a, ए की जगह क्या लिखा हुआ 4a, इधर बी की जगह लिखा हुआ ये पूरा ब्रैकेट, मतलब 4a इधर है लेकिन 4a इधर नहीं है। तो सेक और कोसेक लिखा हुआ हो, चाहे साइन कॉस लिखा हुआ हो, चाहे टेन कॉट लिखा हुआ हो, और इधर जो एंगल है इधर एंगल दोनों अलग अलग हो और बीच में इक्वल का साइन जब भी ऐसा आता है तो उसका मतलब होता है a plus B का वैल्यू आएगा आपके 90। अगर ऐसा है तो ऐसा होगा। तो a कौन है, ये रहा, और b कौन है, ये रहा। तो a plus b, इन दोनों का a और ये आपका b है, इन दोनों का सम कितना होगा आपके 90 होगा। तो 4a plus 1a is equal to होता है 5a। 20 को उधर ट्रांसफर कर देते हैं तो ये हो जाएगा इधर आपके plus, so 5a is equal to होता है आपका 110, मल्टीपल का जाएगा डिवाइड में और a का वैल्यू आएगा 110 अपॉन में 5। So a is equal to 5 का डिवाइड कर दो तो ये आएगा आपके 22 डिग्री। ये फॉर्मूला कहाँ लिखा हुआ है, इसी एक्सरसाइज 8.3 में question नंबर थर्ड फोर्थ में लिखा हुआ है, तो वही है आपके, उसमें लिखा हुआ है tan A is equal to cot B, A plus B is equal to 90, वो लिखा हुआ question, उसी का हमने यहाँ पर यूज किया है। एक तरीका कौन सा है भाई आपका, एक ये तरीका है, जैसे मैंने यहाँ पर question को लिख दिया sec 4a is equal to cosec A minus 20, दोनों में आंसर तो सेम ही आते हैं। हमें इन दोनों में से किसी एक को चेंज करना है, या तो दोनों को बनाओ सेक या दोनों को बनाओ कोसेक। जैसे मुझे इसको चेंज करना है तो नियम है कि अगर कहीं पर भी सेक ए लिखा हुआ है या फिर सेक थीटा लिखा हुआ है तो उसका मतलब होता है कोसेक 90 माइनस थीटा होता है। अगर ऐसा लिखा हुआ है तो हम ऐसा लिख सकते हैं। तो ऐसा लिखा हुआ है तो सेक को हम क्या लिख सकते हैं, कोसेक लिख सकते हैं। 90 में से आपको माइनस करना पड़ेगा, क्या माइनस करना पड़ेगा, थीटा। थीटा मतलब सेक के पास लिखा हुआ ये वाला वैल्यू और ये वाला वैल्यू सेम, जैसे ये वाला वैल्यू यहाँ आ जाएगा अब इधर कुछ नहीं करना है, इधर आपको ऐसे ही रखना है। तो ये हो जाएगा आपके कोसेक ए माइनस 20। अगर आप देखोगे ये वाला और ये वाला आपके सेम है, इक्वल है, इसका मतलब ये दोनों भी क्या रहेंगे आपके सेम रहेंगे। तो हम यहाँ लिखेंगे 90 माइनस 4a और a minus 20। ये देख सकते हो यहाँ पर जैसा आया था वैसा हो गया। अभी जैसे हम ट्रांसफर करेंगे तो ऐसा बन जाएगा सेम। तो हम क्या करते हैं यहाँ पर, अब डिग्री एक तरफ ए एक तरफ, ये माइनस का इधर भेज दो प्लस हो जाएगा, और ये माइनस का 4 है इधर भेज दो तो प्लस का 4a हो जाएगा। तो ये तो हो गया आपके 110 और ये हो गया है आपके 5a। Multiple का जाएगा डिवाइड में और ए का वैल्यू आपके आएगा 110 अपॉन का 5। डिवाइड करो तो ये डिवाइड जाएगा 22। अब जैसे मर्जी आए वैसे कर सकते हो आपके एग्जाम में। इसके लिए तो आपको ये फॉर्मूला लगाना पड़ेगा और ये वाला है ही, दोनों ही अच्छे तरीके हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें। ये आपके बोर्ड एग्जाम में, हाफ ईयरली एग्जाम में काम आने लायक मोस्ट important question है।